आज हम सब कक्षा दस गणित अध्याय चार द्विघात समीकरण प्रश्नावली चार दशमलव एक के पहले प्रश्न को हल करेंगे। पहला प्रश्न है, जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात समीकरण है। इसका पहला खंड है x प्लस एक का होल स्क्वायर बराबर दो ब्रैकेट में x माइनस तीन। अब इसे हल करेंगे, उसके बाद हम चेक करेंगे कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। सबसे पहले हम इसे हल करके इस समीकरण बनाएंगे, देखेंगे समीकरण किस प्रकार का बन रहा है। तो हल करते हैं। यहाँ x प्लस एक का होल स्क्वायर है तो a प्लस बी के होल स्क्वायर के सूत्र पे तोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, x का स्क्वायर प्लस एक प्लस दो एक्स, एक्स स्क्वायर हो गया, वन का स्क्वायर वन हो गया और two into x into one equal to two x, तो बराबर दो गुणे एक्स तो कितना दो एक्स, यहाँ माइनस का साइन है माइनस दो तीन छः, दाएं पक्ष को बाई तरफ ले आएंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस एक प्लस दो एक्स माइनस दो एक्स प्लस छः बराबर ज़ीरो। एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर लिखेंगे प्लस प्लस दो एक्स माइनस दो एक्स ये कैंसिल हो जाएगा और बचा एक प्लस छः कितना आ गया सात बराबर zero. A A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो के रूप का है। द्विघात समीकरण का मतलब होता है चर की अधिकतम घात दो हो, तो यहाँ अधिकतम घात क्या मिल रही है दो, ये इसके रूप का हो जाएगा। अतः अतः दिया गया समीकरण द्विघात समीकरण है। अब हम इसके दूसरे खंड को भी हल कर लेते हैं। दूसरा खंड है एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स बराबर माइनस दो ब्रैकेट में तीन माइनस एक्स। तो अब इसको भी हम इसी प्रकार हल कर लेंगे। जब हल करेंगे यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स बराबर यहाँ माइनस दो से तीन माइनस एक्स में गुणा कर लेंगे तो माइनस दो गुणे तीन दो तीन छः माइनस छः हो जाएगा, माइनस माइनस यहाँ प्लस हो जाएगा, दो गुणे एक्स दो एक्स। अब दाएं पक्ष को बाईं तरफ ले आएंगे एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स, या माइनस छः है प्लस छः, प्लस दो एक्स है माइनस दो एक्स बराबर ज़ीरो। एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स माइनस दो एक्स जुड़ जाएगा, आ जाएगा कितना? माइनस चार एक्स प्लस छः बराबर ज़ीरो। चूँकि ये A x square plus B x plus C बराबर ज़ीरो के रूप का है, अतः दिया गया समीकरण द्विघात समीकरण है। इसी प्रकार हम इसके अन्य खंडों को भी हल कर लेंगे।